नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, बड़ी खबर निकल कर आ रही है भारतीय मिसाइल एयर डिफेंस सिस्टम पर। और ये एयर डिफेंस सिस्टम इतना ताकतवर होगा कि रूस का उन्नत S four hundred missile defence system को भी पीछे छोड़ देगा। और सबसे अच्छी बात यह होने वाली है कि ये एयर डिफेंस सिस्टम भारतीय होगा और ऐसे सिस्टम खुद भारत में ही बनने पर हमारे देश की दूसरे देशों पर निर्भरता भी कम होगी। तो ये सिस्टम है क्या और कितना उन्नत होने वाला है यह सिस्टम, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में इस एयर डिफेंस सिस्टम के बारे में। उससे पहले जो चैनल पर नए हैं वो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबा लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए इस भारतीय एयर डिफेंस सिस्टम के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, भारत ने जिस एयर डिफेंस सिस्टम को बनाकर तैयार किया है उसका नाम है XRSAM, यानी कि extra long range surface to air missile system. और इसे बनाया है डीआरडीओ ने और डीआरडीओ की हैदराबाद वाली लैब में यह सिस्टम बनकर तैयार हो चुका है। और खबर ये निकल कर आई है कि भारत जल्द ही इस XRSAM air defence system का टेस्ट कर सकता है। और ये समझ लो कि अब इसका काम पूर्ण हो चुका है, यानी कि यह लगभग निन्यानबे प्रतिशत बनकर तैयार हो चुका है। और इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की जो डिटेल बाहर निकल कर आई है वो ये है कि इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम में दो तरह की मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें पहली मिसाइल की रेंज होगी डेढ़ सौ किलोमीटर और इस मिसाइल को SRSAM नाम दिया गया है। वहीं जो इस सिस्टम की दूसरी मिसाइल है उसका नाम XRSAM है और इस मिसाइल की रेंज होगी 350 प्लस, यानी कि साढ़े तीन सौ किलोमीटर के एरिया में ड्रोन हो, मिसाइल हो, फाइटर जेट हो या फिर बैलिस्टिक मिसाइल ही क्यों ना हो, इन सभी तरह के हथियारों को यह मिसाइल सिस्टम पूरी तरह से नेस्त नाबूद कर देगी। और आप सभी लोगों को बता दूं कि दुनिया के सबसे बेहतरीन missile defence system S four hundred की रेंज 400 किलोमीटर तक ही है और इस XRSAM की रेंज को भी 350 प्लस माना जाता है। तो आप इतना मान के चलिए कि ये सिस्टम लगभग S400 को टक्कर देगा रेंज के मामले में। लेकिन इस सिस्टम की असली खासियतों को तो अभी मैंने बताया ही नहीं है, तो चलिए जानते हैं सिस्टम की असली खासियतों के बारे में। तो देखिए, इस पूरे मिसाइल सिस्टम में चार चीजें ही मुख्य होंगी, जिसमें सबसे पहला है लॉन्चर, जिससे मिसाइलें निकलकर दुश्मन की मिसाइलों और फाइटर जेट को मारकर गिराती हैं। और जो बाकी की तीन चीजें होगी वो होंगी अलग अलग तरह के रडार, उन्हें भी बताऊंगा आगे, लेकिन सबसे पहले जानना जरूरी है लॉन्चर के बारे में। तो हर एक XRSAM या बटालियन में चार लॉन्चर होंगे और हर एक लॉन्चर में चार चार मिसाइलें हुआ करेंगी, जिसमें दो मिसाइलें 150 किलोमीटर वाली होंगी और बची दो मिसाइलें 350 प्लस किलोमीटर वाली होंगी। यानी कि दो मिसाइल SRSAM और दो मिसाइलें XRSAM की होंगी। और सीधी भाषा में कहूँ, यह सिस्टम एक साथ 16 हमलों को रोकने में सक्षम होगा, क्योंकि यह सिस्टम एक साथ 16 मिसाइलों को फायर करने में सक्षम है। और एक बार ये 16 की 16 मिसाइलें फायर होने के बाद इसे तुरंत रिलोड भी किया जा सकता है और इस XRSAM system का साइकिल इसी तरह चलता रहेगा। यानी कि यह सिस्टम टारगेट हिटिंग में भी S400 को टक्कर दे रहा है। और अब लॉन्चर के बाद इस सिस्टम के दूसरे महत्वपूर्ण पार्ट पर चलते हैं और इसका दूसरा महत्वपूर्ण पार्ट है सर्च एंड ट्रैक रडार। और इस सिस्टम के सर्च एंड ट्रैक रडार का काम होगा दुश्मन के जितने भी जहाज हैं, लड़ाकू विमान हैं, ड्रोन हैं, मिसाइल है, इन सभी को ट्रैक करना और सभी तरह के एरियल टारगेट की जानकारी कंट्रोल रूम में बैठी भारतीय फोर्सेस तक पहुंचाना। और इसके बाद इस सिस्टम का अगला पार्ट है फायर कंट्रोल, यानी कि जहां पर भारतीय सैनिक बैठकर सीधे मिसाइल को लॉन्च करेगा दुश्मन के फाइटर जेट या मिसाइल को मारकर गिराने के लिए। और इस पूरे सिस्टम का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होगा मस्ट माउंटेड रडार। और इस रडार का मुख्य काम ये होगा कि मान लो कल को चीन भारत के रडार और डिफेंस सिस्टम से बचने के लिए अपने हेलीकॉप्टर को और मिसाइलों को सतह से बहुत ही कम दूरी पर उड़ाता है, जिससे कि हमारे रडार उन्हें पकड़ ना पाए। तो ऐसे में यही मस्ट माउंटेड रडार का काम आएगा। और इस रडार के होते हुए चीन चाहे लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर और मिसाइलों को कितनी ही सतह से नजदीक उड़ा ले, इस रडार से नहीं बच पाएगा। और ये रडार बड़ी आसानी से उनकी जानकारी लेकर कंट्रोल रूम में बैठे भारतीय सैनिक को तुरंत पहुंचा देगा। यानी कि यह भारतीय XRSAM रूसी S400 को रेंज के मामले में तो टक्कर देगा ही, साथ ही साथ टारगेट हिटिंग और टेक्नोलॉजी के मामले में भी टक्कर देगा। और ऐसी खबरें निकल कर आई हैं कि भारत इसका बहुत ही जल्द टेस्ट करेगा। अब आप लोगों का क्या कहना है इस XRSAM air defence system के बारे में कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।